बावियात्माओ जीवन बड़ा अनमोल है आज हमें जिमतन करना होगा अपने आपके लिए जब तक हम अपने आपके बारे में विचार नहीं करेंगे तब तक अपनी सूध हमें नहीं मिल पाएगे कि हम कौन हैं आखिर में यह जो मनश्यभव मिला संपूर्ण इंद्रियों का समाघं मिला न बाहरे हैं न लूले हैं न लंगडे हैं सुन्दर रूप मिला उत्तम जाती मिली उत्तम कूल मिला अब यह सोचना है कि हमारा उप्योग साकार मिला है या न मिला हमारी जागरत अवस्ता है या नहीं है क्या हम संगी पने को सार्थक बना रहे हैं क्या हमें छब प्रयाप्ति प्रुन रूप से प्राप्त हुई है उसकी सार्थक्ता प्रदान करने हैं सोचना पड़ेगा चिंतन करना पड़ेगा क्या हमने विदे हुए भवो में अर्थ पूद्गल परावर्तन रूप काल सेश बनाया या नहीं बनाया क्योंकि विशुद्ध प्रणामों की ध्वाराई अर्थ पूद्गल परावर्तन खीर्या संपूर्ण होती है हम इस योगी बने है या नहीं बने है कि हम सम्यक्त को प्राप्त करने के पात्र है सोचना पड़ेगा है क्या हमने हमारे कर्मों की इस्ति अंत कोता कोटी प्रमान से चंप करने का पुर्शार्थ किया है या न किया है हम में योकत्ता है यान्ए विचार करना चाहीए पहले तो मुझे भीकार और है कि मैं इस जो कि हूं या नहूं तब आपको में कहने का अधिखारी बन सकता हूँ मैंने पुर्शार्थ किया है सकल से इमधारण करने का अपनी परिणामों की विशुति करने का आचार स्री की करपा हुई मेरे पर इनका मार्ग दर्शन मुझे मिला इनकी करपा हो गई तो मैं आज इस पत को प्राप्त करके धन्य हो गया बंदो हमें आज सोचना है मैं आपको इस मोड पर ले जाऊंगा कि आप सोचने के लिए विवस हो जाएंगे मैं आज के दिन आपको इस बात के लिए प्रेरित करने के लिए बात कर दूँगा कि आप कौन है आप केसी आत्मा है पहला चरनक्तों में इस बात के लिए आपको समझाने की कोशिश करूँगा कि यह मनश्य भव आखिर में प्राप्त केसे हुआ इतनी सारी अनुकुलताए हमें केसे मिली आखिर में इसका रश्य क्या है जहां से निकला यह जीव निगोट से वहां से यात्रा प्रारम करता है वहां से पहली बात तो निकलना बड़ा दुरलब है वहां से कोई निकला इसका मन उसका भागि जाग गया पर किसी विशेई इस पुर्णिकरम की सयोग से हम वहां से निकल गए अनादी नंत काल बिद चुका है जा अनंत जीव अनंत अनंत जीव उस नित्य निगोद में अभी तक पड़े हुए है सुसुप्त है जा एक स्वास में ठारा बार जन्मरन किया जा रहा है बार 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 जा एक शन मात्र भी सुक का लवलेश मात्र नहीं है उस अभस्ता से निकलना कोई मामूली बात नहीं है सावर प्रियाय को प्राप्त किया निकल करके प्रथ्री का एक मना, जल का एक मना, अगनी का एक मना, भायू का एक मना, वनस्पतिक का एक मना हजारो हजारो सागर वर्स उस परिस्तिते में पूरे कर दे और कोई हमारा पुन्य जागा दो इंद्री, तीन इंद्री, चार इंद्री विकलते प्रयाय को हमने प्राप्त कर लिया दिखो यात्रा हमारी आगे बढ़ी बढ़ते गए, बढ़ते गए और पंचे इंद्री असेनी प्रयाय को प्राप्त कर लिया दिखिए वहां मन नहीं है असेनी का मतलब क्या है? जाँ मन नहीं होता बिना मन के क्या है? कुछ जीना क्या है? केसा है जीना? जाँ मन ही नहीं है तो फिर जीना केसा है? उस अवस्ता से भी आगे निकले पड़ा जब आगे बड़ा यात्रा आगे बड़ी तो पंचेंद्री शेनी रूप में हमने जन्म लिया वहाँ देखो आप पंचेंद्री अवस्ता की थोड़ा सा चिंतन कर लेना आप आपके आखों में आशू नहीं आए तो चिंतन नहीं है आपका किसे निकले होंगे वहाँ से आप कितनी है या देखो आप वद है बंदन है दुख देखिए चिंतन करिए आप बार-बार कौन खिलाता है कौन पिलाता है सबल निर्बल को खा जाता है मारने में कोई देर नहीं लगती है किसी को एक शंड का वरुसा नहीं है कितना धुख तीरियंच परियार में क्या-क्या नहीं बना वह से निकला पर मरते हुए परिणाम बिगड गए तीरियंच वस्ता में अधिकतर परिणाम बिगड जाते बहुत आये संख्या तीरियंच को कि एसी होती है जा परिणाम बिगडते ही है आर्थ ध्यान पुरुक मरन करते हैं पीड़ा जनी थे आर्थ ध्यान इतनी पीड़ा इतनी पीड़ा देखो अपसू उससे निकल करके अमका पहुझ गए नरक अवस्ता आर्थ ध्यान का प्रतिपल क्या है ध्यान रखना अप मेरी बात का अगर पसू होकर के आर्थ ध्यान किया तो नरक में पहुझ गया और हम करेंगे तो क्या फल मिलेगा आगे सुचेंगे हम इस बात तो यहां कहना चाहरे है इस बात को कहना चाहरे है कि हमारे आचार भगवंत बार-बार यह कहते हैं कि याद करो उस समय को जिस अवस्ता को कि जहां दुख की दुख के अलाव कुछ नहीं था और नरको की मार काट देखिए आप इतनी वेदना, इतनी वेदना कि उसको याद करके रोना नहीं आता तो फिर केसा जीवन रोईए आप, मैं कहता हूँ रोना चाहिए संसार की दुकों से बैबीत होकर के रोना चाहिए तबी तो वेरागी उमरता है वेरागे का बीच जब उबड़ेगा, जब पेदा होगा कि आप अपने पिछले समय को याद करके रोना प्रारम कर देगे बैबीत हो जाएंगे, दुखी हो जाएंगे अश्य आपको वेरागी जोती है, वो जागरत हो जाएगी कि मुझे पुना उस यूनी को प्राप्त नहीं करना है, यह भय चाहिए नरकों की मैं इसकी बड़ी भाक्षा नहीं करूँगा क्योंकि आज समय जितना मुझे मिला है उतना ही तो मैं यह कहना चाहता हूँ कि नरकों की जो जा खाने को नहीं, बीने को नहीं जा एक वेकरिक परकरिया से सम नार की वेकरिक रुपधान करके मार काट करते हैं कभी हाथी बन जाते हैं, कभी शेर बन जाते हैं, एक दूसरों को खाते हैं, गुरम-गुरम यानि हतियारों से उसको छेतते हैं, बेटते हैं, जलाते हैं उटा करके फेक देते हैं, टुकडे-टुकडे कर देते हैं पर वां अकाल मरन नहीं कितना भी आप कोशिश कर लो कि मैं मरना चाहूं पर वहाँ मर नहीं सकता वो पीडा काई एक प्रतीक है नरकायू बस सिर्क पीडा अगर किसको प्राप्त करनी है तो नरकायू काचिंतन खरिए वहाँ पीडा देखिए किसी विशेश पुन्य से इसने मनश्यभव प्राप्त कर लिया अब मैं इस मनश्यभव की जेतावनी आपको दे रहा हूं कि नो महिने तक इसकी इस्तिति क्या रही विचार करना सब बेठे हुए आपको जान से करना इस वात को इसी से वेरागिया आजाएगा उल्टा लड़का केसिस्तान पर अब पवित्रस्तान पर उल्टा लड़काया गया माता ने जैसी प्रकरिया की उसका सारा दुख उसको बिला देखिए आप वहां रोता तो कोई सुनने वाला नहीं वहां चिला तो कोई सुनने वाला नहीं कभी-कभी मा कहती कि बच्चा रो रहा है बच्चा हिल रहा है बच्चा डूल रहा है बहुत सारी माता ऐसा कहते हैं सुना इवन है वहां उसकी वेधना है आपको अगर चार घंटे के लिए उल्टा लड़का करके बान लिया जाए तो क्या हिस्तिती बनेगी सोचो आप सोचो ना इस बात पर कभी कि चार घंटे के लिए किसी को उल्टा लड़का करके बान लिया जाए तो क्या हिस्तिती बनती है नो महिने लगातार देखिए आप सोच ना उस परिस्तिती को आपके आखों में आसों आने चाहिए वो वेदना से करके आये हैं और ये वेदना कोई पुरानी नहीं है ज्यादा बड़ी वेदना इसी नहीं है लंबी अंतरकाल बीद गया हो याद कर सकते हैं इस वेदना को और उस गंदे स्तांथ से इसने बाहर निकलने का उत्यम किया तो बाहर निकल गया वायू के प्रकोफ से वायू के द्वारा निकलता है निकल जाता है जन में ले लेता है पर जन में लेते ही इतना रूधन करता है इतना रूधन करता है कि उसकी रूधन देख लो तो दय आ जाई माता उसे पुछ सकता हूं मैं जब बालक जन में लेता है कितना रूधन करता होगा कैसे थप थपा कर थप थपा कर थप थपा कर उसको चूप करते हैं उसके मुख में कुछ देते हैं स्वाद का उस स्वाद को चक्कर के भूल जाता है उस नौ मैनी की वेदना को को रोना बंद कर देता है जैसे मुझ में कुछ मिठास या कुछ दिया जाता है इसा सुसुना है मैंने तो चुप हो जाता है और देखिए फिर दीरे दीरे बड़ा होता है तो किस तरह से बालपने में खेलता है कुदता है बच्पन अच्छी तरह से पूरा कर लेता है युवा बन जाता है इस तरह संग साथ में जोड़ दी जाती है इस तरह का संग ले लेता है और फिर अपना आप जैसा जीवन बन जाता है अब मैं मेरे पॉइंट पर आता हूं मेरे इस प्रकंट से आता हूं अब ये सारी अवस्ताए गुजर करके हम मनुष भव प्राप्त किया अब आप जिनतन करना इस वाद का मनुष भव इतनी सारी योग्यत आए जिन धर्म की प्राप्ति सद उप्दे सुनेने का भाव देखिए आप कोई मामूली बात नहीं है इस जाजम पर आकर के बेटना धर्म का उप्दे सुनाई ये इस बात का प्रतिगेई का आप भव्याक्मा है एक ठपा आप पर लगा दिया जाएगा कि आप धर्माक्मा है बव्यात्मा है बव्य है नहीं तो भाव नहीं बनते आप दूसरी बात अब यहां करके आप अपना उप्योक साकार करिये यह दूसरी बात है अगर आपने उप्योक अपना साकार नहीं किया दर्म उप्दे सुनने का भाव नहीं किया और आपको अगर सम्यक्त की प्राप्ति नहीं होती है तो आप जैसा ग्यानी कोई नहीं होगा क्योंकि धर्म उपदेश सम्यत्व का कारण है मैं तो के रहा हूँ आज कि आज ही सब को वेरा ग्या जाना चाहिए यह अंब्रत पान है धर्म उपदेश हमारे आचयार स्री महराजी कितना उपदेश करते हैं क्या क्या बताते हैं आपको जाग जाओ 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 कोई के देख जाओ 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 चोर आ रहें तो आप क्या करेंगे सोरी थे ते रहेंगे क्या बता हिए अच्छा कोई अगर इस तरह की आवाज करें चोर आए है चोर आब बशेंटान को आफ माए तो आप क्याके चाहिक जाओ जाओंगे को आधर्ट हो जाएंगे और आपको इतनी कथा सुना रहे हैं और आप भैबित नहीं हो रहे हैं बला सोचो आपको सोचना मेरोको नहीं सोचना पर ते एक व्यक्ति की अपनी अपनी खथा होती है अपनी अपनी कहानी होती है गरगर की कहानी एक कोई आयता सिरियल जायत अपने प्रणाम केसे बंद रहें ये तोली ये हमारे प्रणाम कलुशित है या फिर संसार, शरीर, भोग के प्रती आसक्ति को लिये हुए है क्या हमारे में क्रोध, मान, माया, लोब कुट-कुट कर भरी हुई है सूचिए आज इसी बात पर मैं सोचने का समय देंगा आज पूरी रात्री पर सोचके आएंगे आज कि मैं कौन हूँ, मैं कहां से आया हूँ और मुझे कहां जाना तीन बातों का ध्यान करेंगे आज तो आपको यह निर्दारन करना है सोचेंगे तीन बात पर मुझे स्विकृति दें पहले आप सोचेंगे तीन बातों पर कल उत्तर चाहेंगे माराज जी पूचेंगे आपसे तीनों का उत्तर चाहेंगे हमारे गरुदेव कितना सद उपदेश करते हैं सटिक उपदेश करते हैं कि आपकी आत्मा जाग जाए मैं तो चाहता हूँ कि आपको इसतरका उपदेशी चतुरमास में मिले कि अधिक से अधिक लोगों को यह बेरा की हो जाए तो मैं पुने ही अपनी बात पर आता हूँ कि आप क्या विचार करेंगे कि मैं कौन हूँ अब कौन में क्या सोचना है कि मैं बहिरात्मा हूँ मैं क्या बहिरात्मा हूँ प्रस्ण चिन्ने इसका उत्तर आपको देना पड़ेगा हम नहीं जानते हैं आपके से आपकी आत्मा को हम थोड़ी जान सकते हैं पर आपको देना पड़ेगा उत्तर क्या मैं पहले प्रस्ण किया मैं कौन हूँ दूसरा प्रस्ण किया आपने क्या मैं बहिरात्मा हूँ इसके लिए मुझे बहिरातमा का सरूप समझाना पड़ेगा क्या समझाना पड़ेगा बहिरातमा का सरूप बहिरातम के अंतर मन में क्या-क्या अंतर पड़ता बंदन पीडन बादाओं में आकुलता आकुलता सूचना मेरी बाद पुपुना क्या सूचना आपको बैरातम के अंतर मन में क्या-क्या अंतर पड़ता बंदन पीडन बादाओं में आकुलता आकुलता इसी तरह जीवन गुजरेगा जीवन निश्पल हो मेरा अंतिम मर्न समाधी तेरे धर पर हो सब समाधी की भावना के लिए वेरागी को लेकर के कल आ जाना सोच लेना मेरी पंक्ती याद रहेगी सिर्फ बैरातमा की बैरातमा कैसा होता है इस पंक्ती से आप चिंतन कर सकते हैं और भी विसेश रूप से समझने के लिए बैरातमा जो होता है वो परियाय बुद्धिवाला होता है वह पर के प्रति आसक्त रहता है अब पर क्या है इक बाद एक प्रस्न उठेगा पर है क्या मेरी इस्तरी मेरा पूत्र मेरा परिवार मेरी धन मेरा दोलत मेरे जमीन जायदाद मेरे महल मकान मेरा सोना चांदी धन दान्य दास दासी मेरे बरतन भस्त्र पसुधन यह नि जितने भी परिक्र है क्या वो मेरे है सोचना पड़ेगा अगर आप कहेंगी कि वो मेरे है तो फिर आप केसी आत्मा कहलाएँगे केसी आत्मा कहलाएँगे उनके परति आ सकते ममत्व है उसमें आप अंदे हो चुकें अज्यानी हो चुकें भूल गए अपनी प्रणाती को उनी में रमते रहे उनहीं की भोग उपोग में अपना समय वतित कर रहे हैं, तो समझ ले न, आप कोण है, आप लिए उत्तर देंगे, मैं नहीं दूँगा, मैं किसे को का कैसे के सकता कि आप बैरात्मा है, मैं तो आपको भवयात्मा के चुका हूँ, मैं आपको भव्यात्मा कहे चुका हूँ इसलिए बहिरात्मा नहीं कह सकता पर आपको उत्तर देना पड़ेगा कल आचार स्री यह हमारे जो मुलिराज्जी विराजबार कुण सी आत्मा है कि दूसरी बात क्या आप मिध्या मान्यताओं में उल्जे हुए हैं कुदेवों की आरदना करने में संबलत में हैं कि दंद के लिए दोलत के लिए संसारिक खुश्यों के लिए क्या आप उल्जे हुए है अपने आराध्य देवसास गुरु की प्रति आपकी वो रुजी और सद्धार नहीं बन पा रहे हैं कि जो बननी चाहिए है क्योंकि एक को छोड़े बिना दुसरी की प्राप्ति नहीं होती आता ऐसा युक्ति है एक को छोड़े बिना दुसरी की प्राप्ति नहीं होती तिसलिए यहां कि आप मिध्या मान्यताओं में विश्वास करते हैं या नहीं दुसरी बात पर सोचना ह क्या आप पाज पापों में रत हैं तिस्री बाद क्योंकि निर्दारण करने के लिए कई तरह से सोचना पड़ेगा क्या आप हिंसा जूड चोरी परिग्रख कुशील में आप इतने अंद्य हो चुके हैं कि आपको बिल्कूली करूना नहीं दया नहीं क्या आप लाल्ची हैं या तिंत कुरूदी हैं या भौती कप्टी हैं मायचारी हैं या भौती अंकार से भरे हुए हैं बात बात में इगो अंकार ममकार यह सोचना पड़ेगा है या फिर विश्य वासनों में इतने रख नहीं पांक इन्डियों के पांच वित है और उनिंक्षि इतने आस्सक्तहें कि जो्पक एक इन्ड्री के वश्यत्तव Liz Glory कर प्रान घृँ देते तो फिर पाँच इंद्रों के वशीपूत हो करके आपकी क्या इस्तिती बनेगी विचार करना सब्त बैसन में रत हैं अबक्ष का सेवन खरने वाले हैं आप अपने आत्मा के प्रति उदाशीन हैं आपकी इसी कोई अंदर से जागरती ही नहीं है कि मैं परमात्मस्वरूप हूँ मैं श्यम परमात्मस्वरूप हूँ ये रुची ही नहीं है बस पुद्गल को सब कुछ मान करके बेठे हैं क्या ये पुद्गल ही मेरी आत्मा है ऐसा अवधारना तो कहीं आपकी नहीं है और भी विचार करें क्या मैं दुखी हूँ? इस प्रस्मर विचार करना पड़ेगा क्या मैं दुखी हूँ या सुकी हूँ? जब तक ये प्रति उत्तर नहीं मिलेगा आपके मन में तब तक आप निर्दारण नहीं कर सकते मूल बात है क्या मैं संसार के भोगों को भोगते हुए सुकी हूँ? प्रस्न करना पड़ेगा तो बंद हो क्योंकि हमारे घुरुवर अभी संभोधन करेंगे मैं विच्वे को नहीं बढ़ाता हूँ मैं आज की दिन बस एक प्रस्द चिन छोड़ करके अपना प्रवचन बंद करूँगा कि आप कौन है? कहां से आए हैं? कहां आपको जहना है? आप सुखी है या दुखी है? इसका उतर चाहिए इतना ही करकर आप सभी आपको धर्म की जहागरती प्राप्त हो चोबिस्तिर्धंकर भगवान की जय जय बलो आचेहरे बर्दमान सागर जी महाराज की जय बलो मुनी संग की जय जय बलो मुनी जय बलो मुनी जय जय दुटी जय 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 नचेए